Sanskrit vyakaran सीरीज में sandhi सीखने के क्रम में आज का यह वीडियो आधारित है व्यंजन sandhi पर आधारित, और व्यंजन sandhi के बारे में आज हम सब कुछ जानेंगे। तो चलिए देखते हैं व्यंजन sandhi. हमने जाना था पिछली वीडियोस में कि sandhi किसे कहते हैं। सबसे पहले दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होगा वह sandhi कहलाएगा। दो वर्णों के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है वह sandhi कहलाता है, ठीक है। और अच sandhi के बारे में हमने जान लिया था। आज व्यंजन sandhi है, तो व्यंजन sandhi में क्या होगा, दोनों वर्णों में से, उन दो वर्णों में से जो पहला वर्ण होगा, ठीक है, जो पहला वर्ण होगा वो व्यंजन होगा, यह अनिवार्य है, पहला वर्ण व्यंजन ही होगा। दूसरा वर्ण या तो स्वर होगा या व्यंजन हो सकता है, और तब जो परिवर्तन होगा उसे ही कहेंगे व्यंजन sandhi. ठीक है दोस्तों, वही कहलाई जाएगी व्यंजन sandhi. तो अब देखते हैं कि कितने प्रकार से, कितनी परिस्थितियां ऐसी होती हैं, कितनी सिचुएशंस ऐसी हैं जहां पर दो वर्ण आपस में मिल रहे हैं जिनमें पहला वर्ण व्यंजन है और दूसरा वर्ण स्वर है या व्यंजन है, और उनके मिलने से परिवर्तन हो रहा है या व्यंजन sandhi बन रही है। चलिए, तो पहली जो sandhi है वो है श्चुत्व sandhi. देखिए, श्चुत्व sandhi, क्यों इसका नाम पड़ा श्चुत्व sandhi? देखिए, इसका नियम यह है कि पहले दो वर्णों में sandhi होगी, पहला वाला वर्ण व्यंजन होगा और उस व्यंजन वर्ण में से जो पहला व्यंजन जो होगा वो अगर या स हो या तवर्ग का कोई वर्ण हो, तवर्ग, तवर्ग में पांच वर्ण आते हैं, त थ द ध न, ठीक है। पहला वाला वर्ण यदि स, स हो, दंत्य श या तवर्ग का कोई वर्ण हो, और दूसरा वाला वर्ण तालव्य श हो या च वर्ग का कोई वर्ण हो, च छ ज झ य, तो ये जो है ये बदल जाएगा इसमें, ठीक है। ये दंत्य श बदल जाएगा तालव्य श में और ये तवर्ग बदल जाएगा च वर्ग में। त है तो च हो जाएगा, ठीक है, थ है तो छ हो जाएगा, इस तरह से। तो तवर्ग जो है पूरा छ च वर्ग में बदल जाएगा। यहाँ पर हमें ध्यान में ये रखना है कि व्यंजनों में सबसे जो जो एक तरह से कह सकते हैं कि वंचित है जो, ठीक है, ये सबसे कमज़ोर जो है, सबसे कमज़ोर जो व्यंजन है उनमें ये ये व्यंजन है स और तवर्ग। ये बदल जाया करते हैं, पीछे वाला वर्ण ये बदल बदल देता है इनको अपने अपने अनुसार, ठीक है। ये वर्ण जो हैं ये इनको अपने अनुसार बदल दिया करते हैं, ठीक है। तो कभी भी स या तवर्ग के बाद श या चवर्ग हो तो ये जो है ये बदल जाएगा इसके अनुसार, ठीक है। स श में बदल जाएगा, त तवर चवर्ग में बदल जाएगा। अब देखते हैं कि कितनी परिस्थितियां ऐसी होती हैं जहाँ पर ऐसे बदल जाया करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और है कि सिर्फ पीछे आने पर ही नहीं, अगर ये श इस स से पहले आता है तो भी तो भी अगर ये श जो है तालव्य श, ये दंत्य श के पहले आता है तो ये दो वर्ण हो जाएंगे, पहला वर्ण ये हो जाएगा, दूसरा वर्ण हो जाएगा, तो भी ये इसमें बदल जाएगा। अगर चवर्ग का वर्ण पहला वर्ण है, दो वर्णों में से जहां sandhi हो रही है पहला वर्ण चवर्ग का है और दूसरा वर्ण तवर्ग का है, तो भी ये तवर्ग चवर्ग में बदल जाएगा। और अगर बाद में आ रहा है, ये बाद में आ रहा है श, तो भी ये बदल जाएगा। मतलब कि दोनों कहीं पे भी अगर श चवर्ग आए और उसके तुरंत बाद स या तवर्ग आए तो ये बदल जाएगा। जैसे त, थ, द, ध, न, ये जो है बदल जाएंगे च, छ, ज, झ, न में। त, थ, द, ध, न ये बदल जाएंगे च, छ, ज, झ, य में, ठीक है। ये इस तरह से बदल जाएंगे और स श में बदल जाएगा। अब देखते हैं कि ऐसी परिस्थितियां कहाँ पर उत्पन्न होती हैं जहाँ पर ये चीज़ें बदल रही हैं और श्चुत्व sandhi होती है। उदाहरणों के द्वारा इसको समझते हैं। इसका सूत्र क्या है? इसका सूत्र है, पाणिनि इसका सूत्र बताते हैं, स्तोह स्तोष चुना चुह। वर्ग के पहले अक्षर के नीचे यदि उ की मात्रा लगी हो, ठीक है, वर्ग के पहले अक्षर के नीचे यदि उ की मात्रा लगी हो, जैसे हम साइंस पढ़ते हैं तो साइंस की अपनी डिक्शनरी होती है, उसी तरह हम vyakaran पढ़ रहे हैं तो पाणिनि की अपनी डिक्शनरी है। वो नहीं बोलेंगे कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, ऐसा नहीं बोलेंगे वो, वो बोलेंगे कु या चू या टू, ठीक है, तू पू, इस तरह से वर्ग का पहला अक्षर और उसके नीचे उ लगा देंगे तो इससे क्या समझा जाएगा, पूरा वर्ग, ठीक है। अगर कु लिखा है तो कवर्ग। अब देखिए स्तो हो, ठीक है, यहाँ पे त में ऊ था, ऊ को ओ हो गया तो स्तु, स और तवर्ग, ठीक है, स और तवर्ग को हो जाए स और चवर्ग, ठीक है, कब, यदि स और चवर्ग उसके पीछे हो या आगे हो तब, ठीक है। तो ये इस sandhi में बताया गया है। अब इसके उदाहरण हम समझते हैं।
देखिए पहला उदाहरण, सत चरितम। अब देखिए सिचुएशन त है, तवर्ग का वर्ण है, ठीक है, और पीछे चवर्ग का वर्ण है, पीछे चवर्ग का वर्ण है। तो नियम यह था कि त तवर्ग के बाद कभी भी चवर्ग आए तो ये बदल जाएगा च में, ठीक है। अब क्या बन गया ये, स त बदल गया च में, च पीछे चरितम है ही पूरा, सच्चरितम, ठीक है। सत चरितम त च में बदल गया, श्चुत्व sandhi हो गई और बन गया सच्चरितम, ठीक है। और उदाहरण देखते हैं, स का उदाहरण एक देखते हैं, कस चित। अब स के बाद कभी भी चवर्ग या श हो तो स किसमें बदल जाएगा, दंत्य श किसमें बदल जाएगा, तालव्य श में। अभी हमने नियम पढ़ा, ठीक है। तो आधा श ये ये सब बदल गया तालव्य श में, पीछे चित है ही, तो क्या बन गया ये, कश्चित, ठीक है। यहाँ पर श्चुत्व sandhi हो गई। इसी तरह और भी जो वर्ण हैं उनके बारे में आप अब इनका आप खुद ही बताएंगे, ठीक है, इनका sandhi विच्छेद आप खुद ही करेंगे। देखिए जैसे उच्चारणम, ठीक है, उच्चारणम है, और सज्जनम, सज्जनः, ठीक है, और देखिए एतद नहीं, एतद नहीं, एतज्जलम, ठीक है, और और क्या बनेगा, और बनाइए, और, और क्या बनेगा बताइए। एक उदाहरण जो vyakaran में पाणिनि ही दे, वरदराजाचार्य जी देते हैं लघु सिद्धांत कौमुदी में, हरिशेते, हरि सेते, हरिसेते, ठीक है। अब इनका sandhi विच्छेद आप स्वयं करेंगे और बताएंगे किस तरह से उनमें shchutva sandhi हुई है, पहले क्या था और परिवर्तन कहाँ हुआ है, ठीक है। तो यही है shchutva sandhi.